Hello Friends, कैसे हैं? आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी सी recipe pav bhaji की, जो बहुत ही इजी तरीके से हम आपको बताएंगे। चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। वीडियो मेरी एंड तक देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगी। चलिए फिर बनाते हैं। इधर गैस की फ्लेम ऑन करके मैंने एक पैन चढ़ा दिया, उसमें दो टेबल स्पून मैंने कुकिंग Oil डाल दिया है। अब इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, एक गाजर चॉप करके और एक शिमला मिर्च ले लिया है। सबको मैंने बारीक बारीक काट लिया। सब्ज़ियाँ आप अपने हिसाब से ऐड कर लीजिएगा, जो भी आपको पसंद हो। अब इन सबको हम अच्छे से चलाएंगे। और दो मीडियम साइज़ का मैंने टमाटर डाल दिया है, इसके बीज निकाल दिया था मैंने। एक टीस्पून डाल देंगे नमक। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। हाफ कप मैंने मटर ले लिया है, फ्रेश मटर मैंने लिया है, आपके पास जो भी मटर हो डालिएगा। और दो से तीन मैंने डाल दिया है हरी मिर्ची। इन सबको हम अच्छे से चला लेंगे। एक टीस्पून डाल देंगे बटर। pav bhaji है तो बटर तो पड़ेगा ही। दो से तीन टीस्पून हमने डाल दिया है pav bhaji masala. एक टीस्पून हमने डाला है कश्मीरी लाल मिर्च। एक टीस्पून हमने लिया कसू, कसूरी मेथी। इन सबको अच्छे से हम चला लेंगे। सब्जियों को गलने तक के लिए हमें पकाना है। अब एक कप इसमें हम पानी ऐड कर देंगे, जिससे कि सब्जियां मेरी अच्छे से गल जाएं। अगर आपको जल्दी है तो आप बॉयल करके भी डाल सकते हैं, गाजर है और मटर। शिमला मिर्च को आप नहीं बॉयल करेंगे। अब इसको कवर करके पाँच से छः मिनट हम पकाएंगे। ये देखिए सब्जियां मेरी अच्छे से गल गई हैं। अब इसे हम एक मैशर की हेल्प से मैश करेंगे। जितनी भी सब्जियां हैं उन सबको हमको अच्छे से मैश करना है। ये देखिए, अब इसमें हम आलू ऐड कर देंगे। पाँच से छः मैंने मीडियम साइज़ का आलू ले लिया था, बॉयल कर लिया था और इसको हमने ऐड कर दिया। ये देखिए, अब इन सबको अच्छे से मिलाएंगे, आलू को भी और सब्जियों को भी हम एक मैशर की हेल्प से बिल्कुल भी मैश कर लेंगे। जित-, जितनी ही मैश करिएगा उतनी ही आपकी भाजी अच्छी होगी। ये देखिए, गैस की फ्लेम लो रखिएगा, लो फ्लेम पे आप मैश। ये देखिए बहुत अच्छे से मैशर से मैंने मैश कर लिया है। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। पानी, गुनगुना पानी आप ऐड करिएगा। और तीन कप मैंने पानी डाला है क्योंकि अभी हमें इसे पकाना है। टोटल इसको पकाने में दस से बारह मिनट लगेगा। लो टू मीडियम फ्लेम पे आप पकाइएगा तभी आपकी भजिया सबसे अच्छी बनेगी। और एक टीस्पून हमने डाल दिया है लाल मिर्च और दो टीस्पून हमने डाल दिया है लेमन जूस और हाफ टी स्पून हमने डाल दिया है फूड कलर, जिससे कि हमारे भजिया का कलर जो है ना खूब अच्छा सा आ जाए, अट्रैक्टिव। ये देखिए दो कप पानी मैंने पहले डाला था, एक कप अभी डाल दिया, तीन कप टोटल मैंने पानी डाला है। अब हमें इस, इसे कवर करके पकाना है। अब इसको हम कवर कर देंगे। ये देखिए बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है, बहुत ही टेस्टी सी। अब देखने में लग रहा है ना कितनी प्यारी सी भजिया बन रही है हमारी। अब इसमें हम तो कुछ धनिया डाल देंगे जिससे कि और भी टेस्ट बढ़ जाए। सब्ज़ी मेरी रेडी हो चुकी है ये भाजी। ये देखिए भाजी मेरी बिल्कुल रेडी हो गई। अब इसको हम साइड कर देंगे और अब हम पाव को बनाएंगे। थोड़ा सा बटर डाल देंगे। जो मैंने Oil डाला है आप उसकी जगह पे आप बटर भी डाल सकते हैं, बटर में। अब इसको हम साइड कर देंगे। अब इसको हम पाव को बना लेंगे। ये एक पाव ले लिया, बीच से मैंने इसको आधा कर दिया है। अब इस पर हम डाल देंगे बटर, थोड़ी सी धनिया डालेंगे और थोड़ा सा pav bhaji masala डालकर आप दो दो पाव डालकर इसको अच्छे से बना लीजिए। ये देखिए बहुत ही टेस्टी, बहुत ही मज़ेदार सा बनता है ये pav bhaji. एक बार बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। इस तरह से हम दोनों तरफ से बटर लगा लगा कर सेक लेंगे। थोड़ा बटर और डाल देंगे दूसरी तरफ से। ये टोटल बटर में ही बनती है pav bhaji. आपको जैसे पसंद हो उस तरह से आप डाल सकते हैं। ये देखिए pav bhaji मज़ेदार सी मेरी बनकर तैयार हो गई है। चलिए अब इसको हम सर्व करते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मेरी बहुत ही टेस्टी सी pav bhaji बनकर तैयार हो गई है। इसे प्याज अचार के साथ में खाइए, बड़ा मज़ा आ जाएगा। एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। तो कैसी लगी मेरी रेसिपी, इसे बनाइए और मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपकी pav bhaji कैसी बनी है। नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.